हालो माई लवली फ्रेंड्स मैं आज एक रिव्यू लिके आई हूँ वह हुड़ा ब्यूटी द पिंक एडिशन लिक्विड मेड मिनीज का जिसका चार सेड है इसे मैं फ्लिपकाट से ओरर की थी इसका प्राइस और लिंक मैं डेस्क्रिप्शन बॉक्स मैं दे दूंगी और यह काफी अच्छा और एफड़वल है फ्रेंड्स मुझे यह बहुत पसंद आया इसका चार सेड है जिसका नाम है गोशिप गल प्रोफी वाइप आइकन और विडियो स्टार यह देखिए साथ यह कवर से आपको पता नहीं चल रहा होगा लेकिन मैं इसका स्वाचर से ल से बिजवार चल जाएगा इच शेड चलिए खोल के देखते हैं यह अंदर से कुछ ऐसा है क्यां से आपको शेड़ पता चल गया होगा मैं टर्न करके आपको दिखाती हूँ इसे मैं लगा कर भी दिखाऊंगी इसका स्वाचेस भी दिखाऊंगी वीडियो को लाइक करना ना भूले और एंड तक देखें पुरा डिटेल्स में देखने के लिए यह देखिए इसका यह चार सेड है डिफरेंस आपको पता चल जाएगा लगाने के बाद एंड तक दे और यह रहा इसका एक्जक्ट कॉलर आप देख सकतों साइड में जो फोटो है वहां आपको एक्जक्ट कॉलर पता चल रहा होगा इसका जो करीमी है यह जेल नहीं है यह गिरेगा नहीं और यह बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाता है इसके लिए आपको ज़्या घिसना न आता है जिसको चॉक्ट बहुत पसंद है मेरे जैसे उनको तो यह पसंद आएगा ही तो चलिए स्टार करते हैं इसे लगाना आप देखते जाए कि इतने अच्छे से ब्लेंड हो जाता है इसे आपको जाता रगणा भी नहीं पड़ता और मैं लाइनर नहीं यूज करती इस ले मैं इसी से ही अपना लिप में लाइनिंग कर रही हूं और इसे ब्लेंड कर रही हूं आप देख सकते हो यह बस है एक ही बार में मैं आधा इसका रख लिया था राधा यूज कर रही हूं यह कितने अच्छे से ब्लेंड हो रहा है एक ही बार में और यह बस कुछी और शुकने के बाद ये कुछ ऐसा दिख रहा है ये देखिए ये ऐसे टॉच करने से भी ये नहीं आ रहा है इतने आसानी से नहीं जाएगा फ्रेंट्स ये ज्यादा रगनने के बाद कुछ इतना आ रहा है तो मैं इसे क्लिंजर से साप करूँगी ये देखिये बस ये क्लिंजर से ही जाएगा फोवी थोड़ असा हलका सा तो कि इसने के बाद रगनने के बाद रगनना पड़ता य यादा भी नहीं और ये खाते टाइम बिलकूल भी नहीं जाता है I have tried it out यह हो गया साब अभी हम second वाला ट्राय करते है कि कैसा कलर है तो यह रहा second वाला जो कि पहले से थोड़ा आस पास है लेकिन यह थोड़ा सा रानी शेड में आएगा जो से रानी कलर का शेड में आएगा हलका सा ज्यादा भी नहीं और फर्स वाला काइंड अभ बेबी पिंग था यह काइंड अभ रानी अहाईगा इसका लगा के रिखाती हूँ और इसका फोटो भी साइड में डालती हूँ कि यह कैसा लग रहा है और यह रहा हमारा second वाला कलर जिसका नाम है वीडियो स्टाल यह पहले से थोड़ा डार्क है यह काइंड आव रानी शेड में आ रहा है आप लोग देख सकते हो अगर आपको वेबी पिंग से अगर यह वाला पिंग ज्यादा पसंद है तो आपको यह बहुत पसंद आएगा यह देखिए इसका परफेक्ट कलर है फोटो से भी आप देख सकते हो कि एक्जक्ट कलर और कंपेरिजन फर्स से आपको पता चल रहा होगा हलका सा डिफरेंस है दोनों में यह बिल्कुल वाइटर प्रूफ है और किस्प्रूब है यह खाने से खाना खाने से बात या फिर कुछ पानी पीने से भी यह नहीं जाता है बिल्कुल भी इसे जब मैं रिमूब करेंगी आप देखते रहना इसे हलका सा जोड़ लगाना पड़ता है हलका सा इसे रगणना पड़ता है तो मैं इसे 525 स्टार दूंगी चलिए इसे रिमूब कर लेते हैं आप देख सकते हो फ्रेंड्स क्लिंजर यूज करने के बाद भी मुझे हलका सा रगणना पड़ रहा है इसमें कुछ थोड़ा ज्यादा क्लिंजर की ज़रत होगी लेकिन यह जाएगा इतना भी जिद्धी नहीं है यह जादा ही है यह पो घए जाए ऑभी हम न घठी oversight करेंगे जिसका नाम है टॉफीौट टॉफी वाइप और आइकन तो टॉफी वाइप जो है वह है थोड़ा कॉफी ने कॉफी शेड प में ओर आइकन जो है वो एड़िध। तो हम सबसे पहले टॉफी वाइप ट्राय कर लेते हैं चारों का स्मेल काफी सिमिलर है शक्लेट स्मेल ही आता है और यह रहा इसका स्वाचस कर दो में थाँай स्वाचस Совे यह रहा है और ठ logging रहा है कर दोजय है कर दोúa कि आता है म Mais On स्मेल हैा कि अमाया सा विपन हुशहा है अ, यह प्याहँा है यह विर विर्डि shelves всё बाता है झाल झाल तो फ्रेंट्स ये था थर्ड वाला और इसका सेट भी आपने अच्छा से देख लिया है मैं बोली थी कि ये हलका सा कॉफी शेट में है कॉफी और ब्राउन आप कुछ भी भोल सकते हो अपने हिसाब से बारी है दफोर्थ वान आइकन जो कि मुझे पसंद आया मुझे कॉफी वाला शेट याने के ट्रॉफी ये वाइब इतना पसंद नहीं आया क्योंकि वो मुझे इतना सोड नहीं करता मेरे हिसाब से और आइकन जो है वो रेड शेट में है हलका सा रेड शेट आएगा आपको तो चलिए एपलाए करके देख है कि ये आइकन वाला शेट कैसा है और ये था हमारा फॉर नमबर फॉर सेट जिसका नाम आइकन और ये रेड शेट में है मुझे ये रेड शेट बहुत पसंद आया और फर्स्ट टू पिंक भी बहुत पसंद आया गौशिप गलर वीडियो स्टर ट्रोफी वाइब इतना कुछ पसंद नहीं आया क्योंकि वो कॉफी कलर में था और कॉफी या और ब्राउन मुझे इतना परसंद नहीं है बाकी ये तीनों को मैं 5 स्टर दोंगी बस ट्रोफी वाइब को जो है मैं 4 स्टर दोंगी तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का रिव्यू फोड़ ब्यूट्री दा पिंक अडिश्टन लिक्विट मेट में इसका आई होब आपको बहुत हैल्पूल होगा ये वीडियो आप इसे जरूर लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे शेनल को अगर आप नए है तो और अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर करना ना भूले बाइबाइबाइज थैंक्स पर वाचिंग